Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. First question है, जो सेल्स की पेयरिंग का क्वेश्चन है, ये एयरफोर्स में बहुत पूछा जाता है। अगर नंबर ऑफ सेल्स एम है और एन उसकी रो की संख्या है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस और इंटरनल रेजिस्टेंस गिवन हो तो हमें एम और एन में रिलेशन फाइंड करना होता है। तो देखो फॉर्मेट यही रहेगा, हो सकता है वैल्यूज़ चेंज हो जाए, एक्सटर्नल कुछ हो इंटरनल कुछ हो, एग्जाम में जो आपका क्वेश्चन आएगा। बाकी आप इसके लिए एक चीज़ याद रखना, जो आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस होगा वो इफेक्टिव इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल होगा। ये कंडीशन याद रखना, जहाँ पे एम है सेल्स की जो नंबर ऑफ सेल्स और एन है नंबर ऑफ रो, ठीक है। तो इसके लिए आप एक्सटर्नल तीन था is equal to M बटे N into internal point five था, पॉइंट फाइव को हम आधा लिख सकते हैं क्योंकि पॉइंट फाइव मतलब पाँच बटे दस मतलब एक बटे दो। तो यहाँ से जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एम बराबर सिक्स एन मिलेगा क्योंकि दो का इधर गुणा होगा, तो सिक्स एन कौन सा ऑप्शन है जिस जिसका एन में अगर छः से गुणा कर दें तो वो एम के इक्वल मिल जाए। इसमें तीन में छः से गुणा करेंगे अठारह मिलेगा, नहीं है। इस चार में तीन से गुणा करेंगे बारह मिलेगा, इस बारह में तीन से चौबीस मिलेगा, इस दो में अगर हम छः से गुणा करेंगे, क्योंकि छः से गुणा कर दें एन में तो वो हमें एम मिल रहा है, तो अगर इस दो में छः से गुणा करेंगे बारह मिलेगा। ए ऑप्शन राइट आंसर हो गया, एम बराबर एम is equal to twelve और एन is equal to to. हो सकता है इस क्वेश्चन में आपको ऐसे, अगर मैंने कंडीशन निकाली थी, हमारी कंडीशन आई थी M is equal to six N, अगर हो सकता है यहाँ पे दे देता कि कुल सेलों की संख्या चौबीस है, तो फिर वहाँ से हम ऐसे करते, तो अगर ऑप्शन फिर उसी तरह के होंगे तो फिर कुल मिला के हमें याद क्या रखना है, आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो, इस तरह का पेयरिंग का क्वेश्चन आएगा तो याद रखना एम बटे एन इंटू इंटरनल रेजिस्टेंस, ये चीज़ याद रखना, और ये चारों चीज़ें गिवन रहेंगी क्वेश्चन में। अगर किसी करंट कैरिंग सर्कुलर रूप से 10 एम्पियर का करंट है और उसमें नंबर ऑफ टर्न्स यानी कि फेरों की संख्या भी 10 है और फॉर्चुनेटली जो रेडियस है वो भी 10 है, तो उसका आंसर क्या होगा, जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होगा वो क्या होगा, पाई। ठीक है, याद रखना। अब भाई याद कैसे रखना यार, रटवा क्यों रहे हो, कोई ना रटवाते नहीं, आपको याद करा देते हैं, जो समझा देते हैं। मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या होता है, एन आई ए, सबको पता होगा, जहाँ पे N number of turns, I जो है करंट और ए उसका एरिया। लूप कैसा है, सर्कुलर, तो एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, राइट। तो एरिया को हम रिप्लेस करके पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी कि इसको हम गुणा करके यहाँ पे पाई आर स्क्वायर लिख दें। अब सारी चीज़ें गिवन है, ठीक है। एन पता है दस, एन इंटू आई करंट पता है दस, ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, इसको मैं बताऊंगा, एक तरह से और पूछा गया है, into pi R square, pi, अब आर स्क्वायर मतलब, अब हमें सारे option ampere into metre square हैं तो आंसर मीटर में रखना है। दस सेंटीमीटर को मीटर में बनाएंगे तो सौ से डिवाइड करेंगे, यानी कि एक बटे दस मीटर होगा, और उसका वर्ग करेंगे तो एक बटे सौ हो जाएगा। अब इस सौ से ये सौ कट गया, पाई ही तो बचा, वही तो मैंने बताया था पाई। देखो ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है बहुत सारे एग्जाम्स में जिनमें फिजिक्स आती है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वन पॉइंट फाइव, एक थिन प्रिज्म है कांच का, उसमें जो मिनिमम डेविएशन एंगल है वो डेल्टा एम है और रिफ्रैक्शन एंगल आर है, इनमें कौन सा रिलेशन सही होगा चार ऑप्शन में से। तो देखो क्या होता है आपका थिन प्रिज्म के लिए जो डेविएशन का फॉर्मूला होता है क्या होता है, refractive index minus one into A, जहाँ पे ए होता है प्रिज्म कॉर्ड, ठीक है। अब हमें ए, ये होता है रिजल्ट सबको पता होगा, ये थिन प्रिज्म के लिए होता है। तो अगर हमें ए को रिप्लेस करके रिफ्रैक्शन एंगल लाना है तो आपने पता है जो आपने जो विचलन मिनिमम डेविएशन की सिचुएशन में जो डेल्टा एम होता है वो क्या होता है, sine A plus delta M बटे दो बटे यहाँ पे ए प्लस डेल्टा एम बटे दो बटे साइन ए बटे दो।
यानी कि ये आपतन कोण ही अपवर्तन कोण ही तो होता है, मानी अपवर्तन कोण जो आर होता है वो ए बटे दो ही तो होता है। रिफ्रैक्शन एंगल होता है प्रिज्म एंगल बटे दो फॉर मिनिमम डेविएशन। तो ए की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ए की जगह पे टू are लिख सकते हैं, टू are लिखा। बाकी अब एन का मान कितना है, डेढ़, डेढ़ में से एक घटाएंगे तो आधा बचेगा इंटू टू are, यानी कि आधा इधर बचेगा, आधा का मतलब एक बटे दो बचा आधा, और दो से दो कट गया तो डेल्टा एम जो है वो आर के इक्वल आ गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा कौन सा ऑप्शन राइट हो गया, ए ऑप्शन। और ये जो पांच क्वेश्चन हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और एक बात और जो मैं कह देता हूँ कि जो बच्चा इन पांचों में पांचों क्वेश्चन कर पा रहा होगा वो बच्चा स्पेशल होगा और उसका सिलेक्शन होगा, जैसे मैंने पिछले वीडियो में कह दिया था। तो जो बच्चे दुखी हो गए थे, सैड हो गए थे कि सर मैं एक भी नहीं कर पाया तो क्या मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, देखो मैंने वो आपको डिमोटिवेट करने के लिए नहीं कहा था, मैंने बस जिनने कर लिया है उनको मोटि-, इनकरेज करने के लिए कहा था। एक बात बताओ आप, जैसे इंस्ट्रक्टर है कोई, ठीक है, ट्रेनर है, और ट्रेनर अगर आप पाँच किलोमीटर दौड़ के लिए आए हो उस ट्रेनिंग सेंटर में, वो आपके, आपका पचास मीटर के स्टेप्स देख के इवेल्युएट कर लेगा कि ये बच्चा सिलेक्ट होगा या नहीं, या ये बच्चा पाँच किलोमीटर की रेस लगा पाएगा या नहीं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पचास मीटर में उसने ऐसा क्या देख लिया। क्या होता है कि इंस्ट्रक्टर को पता है कि कैसे स्टेप्स डाल रहा है, या सपोज वो पुशअप लगानी है, उसको प-, पचास पुशअप का प्रैक्टिस कराना है, और वो एक पुशअप जो लगाएगा, कहते हैं ना पूत के पाँव पालने में दिख जाते हैं, तो वही मेरा वो तरीका था, वही मेरा मतलब कुछ को इनकरेज करने का। क्योंकि जो बच्चा, ये तो है नहीं कि मैंने एक ही चैप्टर से पांचों क्वेश्चन लिए थे उस वीडियो में जो छोटा रिचार्ज था, मैंने फिजिक्स के कोई इलेवंथ का कोई ट्वेल्थ का कहीं से इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन लिए थे। तो एक इवेल्युएशन हो जाता है कि हाँ बच्चे में कुछ ना कुछ स्पेशलिटी तो है। अगर बच्चा कुछ इधर उधर के चैप्टर से मैंने कंबाइन करके मिसेलेनियन, मिसेलेनियस क्वेश्चन लिए और वो उसने पांचों के पांचों कर लिए, it means उस वो अपने आप में कुछ ना कुछ तो स्पेशल है। तो मेरा कहने का मोटो ये बिल्कुल नहीं था कि कुछ बच्चे जो ना कर पाए वो सैड हो जाएं, बस ये उनके लिए था मोटिवेशन जो कर लेते हैं उन, मुझे पर्सनली लगता है और मेरा ओपिनियन था, ये कोई कंफर्म नहीं है कि जो नहीं कर पाएगा उसका सिलेक्शन नहीं होगा। ऐसे ही सिमिलरली आज के जो पांच क्वेश्चन हैं मैंने डिफरेंट चैप्टर्स से लिए हैं। अब जो बच्चा कर लेगा इन पांचों को तो मुझे पर्सनली मेरा ओपिनियन है कि वो कहीं ना कहीं इस रेस में, इस भीड़ में बहुत आगे है। तो बस ये किसी को डिमोटिवेट करने के लिए नहीं होता है, बस ये उनको मोटिवेशन देने के लिए होता है जो कर लेते हैं पांचों। अगर साउंड का इंटेंसिटी लेवल दूसरी साउंड से 40 डेसिबल ऊंचा है, हाई है, तो फिर उनकी इंटेंसिटीज़ का रेशियो फाइंड करना है। देखो वैसे तो ये क्वेश्चन अगर करोगे, वैसे इसका मैं पहले यूनिक तरीका आपको बता दूं, एक ऐसी अप्रोच बता दूं, उसके फिर पीछे बताऊंगा कि वो क्वेश्चन वो कैसे कर पाओगे। आपने केवल ये डिजिट देखना है जीरो के बाद वाला, ठीक है। जैसे यहाँ पे चार है, पाँच है, छः है, और ये मैं बता रहा हूँ आपको चालीस, पचास, साठ ऐसी होगा, ऐसे कभी नहीं होगा कि तैंतालीस हो जाए या पचपन हो जाए, ठीक है, वो बताऊँगा क्यों। तो बस उसकी पावर फोर रेशियो वन कर देना है, उसकी पावर फोर रेशियो वन, ये हमारा राइट आंसर। अब ये कोई ट्रिक नहीं है, इसका लॉजिक है और वो बहुत सरल है। जो लाउडनेस होता है वो होता है टेन लॉग, ठीक है, इंटेंसिटीज़ का रेशियो बटे आई जीरो, ठीक है। अगर ऐसे ऐसी मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ, और दूसरे केस में लाउडनेस की बात करेंगे, उसका जो इंटेंसिटी लेवल की बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, टेन लॉग अब की बार इंटेंसिटी आई टू बटे आई ज़ीरो। आई ज़ीरो फिक्स रहता है दस की पावर माइनस बारह बाट प्रति मीटर स्क्वायर, तो उससे मतलब नहीं है यहाँ पे, क्योंकि वो दोनों कट ही जाने वाले हैं। कैलकुलेशन में बता रहा हूँ कैसे। अगर 40 डेसिबल हाई है, यानी कि उनकी लाउडनेस का डिफरेंस 40 डेसिबल है, जब हम यहाँ पे डिफरेंस लिखेंगे L one minus L two तो वो 40 हो जाएगा इज इक्वल टू. सिमिलरली यहाँ पे log M one minus log M two करेंगे तो log M one minus M two क्या होता है, लॉग एम बटे एन, यानी कि दस लॉग आई वन बटे आई टू हो जाएगा। समझ रहे हो, ये तो कट ही जाएगा क्योंकि जब डिफरेंस किया। अब आप देख रहे हो कि अगर यहाँ से ये कट गया, उधर चार आया, ठीक है, या ये लॉग बेस टेन है। अब सिमिलरली जब इसका हम लॉग बेस टेन है, इधर से लॉग खत्म होगा तो दस इधर आएगा तो दस की पावर फोर हो जाएगा। तो यही तो I one और आई टू का रेशियो मिल गया। मेरी बात समझने की कोशिश करो, वैसे अगर समझ पाओ तो बहुत ईजी है। सपोज इसी क्वेश्चन में कहता कि एक का इंटेंसिटी लेवल एक साउंड का पचास डेसिबल है, ठीक है, और दूसरी का है सौ डेसिबल, वो डायरेक्ट नहीं कहेगा कि हाई है कि लो है। तो आपने देखा कि डिफरेंस कितना है पचास का, पचास is equal to log base ten I one बटे आई टू। यही तो हमने अभी बताया कैलकुलेशन से कैसे आया। अब ये लॉग ख़त्म करेंगे तो ये इधर दस रहता है, तो लॉग ख़त्म करेंगे तो ये दस की पावर कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। यही तो रेशियो आएगा इंटेंसिटीज़ का। तो हमें केवल क्या देखना है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको केवल ये देखना है कि ये कितना डिफरेंस कितना है, क्योंकि लाउडनेस का जो फॉर्मूला लगा है, डिफरेंस लगा है, नीचे नीचे आई बटे आई जीरो रहता है, तो आई जीरो तो फिक्स है, दस की घात माइनस बारह होता है बाट प्रति मीटर स्क्वायर, यानी कि जीरो डेसिबल, तो उससे मतलब नहीं है। अब बाकी आपको ये कैलकुलेशन करने की नीड नहीं है अननेसेसरली, आपको केवल ये देखना है कितना डिफरेंस है। और अभी तक दस की पावर चार और दस की पावर पाँच, यानी कि या, या तो वो आएगा कि पचास डेसिबल है, एक की सौ डेसिबल है, या तो कहेगा डायरेक्ट डिफरेंस देगा कि वो उसका लेवल इंटेंसिटी लेवल पचास डेसिबल हाई है, या ऐसे चालीस डेसिबल साठ भी हो सकता है, तो दस की पावर छः हो जाता। तो I hope आपको समझ में आया होगा। तो इन्हीं टेक्निक्स को इंप्लीमेंट अगर आप करते हो तो एग्जाम डेफिनेटली क्रैक होगा। और एंड सेकंड थिंग कि मैंने आपको कल कमिटमेंट करा था कि लाइव जो सॉरी वो क्या कहते हैं मैराथन क्लासेस के लिए, तो ऐसा नहीं है कि ये वीडियो मैंने डाल दिया तो मैं उस पर वर्क नहीं कर रहा हूँ। मैराथन आपको भी पता है कि लॉन्ग क्लासेस होती है, मिनिमम एक घंटे से अधिक की क्लास होगी तभी तो वो मैराथन होगी। तो उसमें कंबाइन कर पे कि मैं उस पर वर्क कर रहा हूँ। पहला ऑब्जेक्टिव इलेवंथ का मैं सबसे पहली क्लास होगी तो उसके मैं कर रहा हूँ, उस पर वो अपना चलता रहेगा। बस आपकी जो तैयारी में ब्रेक ना हो इसलिए ऐसे मैं चार पाँच चार पाँच छः दस क्वेश्चन रोज़ इंपॉर्टेंट ऐसे कराता रहूँगा। बाकी उन क्लासेस पे मैं काम कर रहा हूँ। अभी एक महीना और एक महीना में चार क्लासेस मैं हर वीक में एक क्लास आपको प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। बस कोई हिंड्रेंस ना आए। एक तालाब में एक पत्थर फेंकने पर जो सर्कुलर तरंग का वो बनता है उसमें क्या कहते हैं, उसके सेंटर में और एम्पलीट्यूड में जो सेंटर से आर डिस्टेंस यानी कि उसकी रेडियस होगी उसमें कौन सा रिलेशन सही होगा। ये देखो, ये वैसा केस होता है, अगर गांव में आपने कभी देखा हो कि एक तालाब है उसमें आप पत्थर फेंकोगे जैसे ही तो इस तरह की वेव आपको दिखती हैं दूर जाती हुई, इस तरह की तरंगें दिखती हैं। तो उन्हीं तरंगों में जो ऐसा वृत्त बनेगा तो उस वृत्त में जो रेडियस होगी और उन तरंग का जो आयाम होगा वो कैसा होता है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा भी पूछा गया है कि जो पॉन्ड में स्टोन थ्रो करेंगे तो जो जो वेव प्रोड्यूस होंगी वो लॉन्गिट्यूडनल होंगी या ट्रांसवर्स होंगी। एक ऑप्शन ऐसा भी होगा कि बोथ। तो मैं आपको बता दूं वो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल का कॉम्बिनेशन होगा, ठीक है।
यानी कि वो तर अनुप्रस्थ भी होंगी और अनुदैर्ध्य भी होंगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो यही आप याद रखना कि दोनों का कॉम्बिनेशन। अब इसको कैसे करना है कि आई आपको पता है सर्कुलर के लिए आपका जो रेडियस के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और जो एम्पलीट्यूड है उसका स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इंटेंसिटी के। तो अब एक आप बात बताओ कि आपका जो इस इन दोनों को रिजल्ट से अगर हम एक चीज़ देखें तो हमारा ए स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एक बटे आर के, यानी कि ए इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा स्क्वायर रूट आर के। स्क्वायर रूट आर का मतलब आर की पावर एक बटे दो और ऊपर जाएगी तो आर की पावर माइनस एक बटे दो। देखो ये तो आप याद रखना ही रखना कि जो आयाम होता है वो रेडियस का पावर माइनस एक बटे दो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। बाकी ये भी याद रखना कि जो वो वेव बनती हैं वो वो आपका अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य का कॉम्बिनेशन होता है। और ये तो आपको पता ही होगा I hope कि जो ध्वनि तरंगें होती हैं वो कैसी होती हैं, वो अनुदैर्ध्य होती हैं। कैसी होती हैं? अनुदैर्ध्य होती हैं। और जितनी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं जैसे radio wave, microwave, gamma wave, X rays, वो सारी ट्रांसवर्स होती हैं, वो सारी अनुप्रस्थ होती हैं। कैसी होती हैं? अनुप्रस्थ होती हैं, ठीक है। और जो बीटा रेज होती है, कई बार ऑप्शन होगा कि एक्स रेज, गामा रेज और एक और, और ऐसी होगा एक बीटा रेज, वो कहेगा इनमें से कौन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं है, तो बीटा जो होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं होते हैं, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। बाकी बस यही है कि आप पढ़ते रहो, ये मत सोचो कि ये पाँच क्वेश्चन है। मैं आपको बहुत बड़ा कुछ प्लान कर रहा हूँ, आपको कुछ ऐसा देने का सोच रहा हूँ। वैसे तो मैं फिजिक्स में बहुत सारी चीज़ें दे चुका हूँ, अभी मैं कुछ ऐसा सोच रहा हूँ कि मैथ में भी और इंग्लिश में भी, ए, सॉरी फिजिक्स में भी, कि आप पासिंग मार्क मतलब कट ऑफ ईजिली कर लो केवल इतना पढ़ के। तो उसमें थोड़ा मेहनत चाहिए और उसमें थोड़ा डेडिकेशन चाहिए, तो इसलिए वीडियो का ड्यूरेशन थोड़ा छोटा है। बाकी आप एडजस्ट करो अभी, बस इन क्वेश्चन से क्या है कि ये चलते फिरते देख लोगे। सपोज आप नहाने जा रहे हो तो नहाने के बीच में जो दो मिनट का गैप होता है, आप बैठ, बैठे धूप में, वीडियो निकाला, जैसे दस मिनट का पाँच सात मिनट का वीडियो है, तो इन सात मिनट का जो आउटपुट है वो बहुत है। आपको ये सात क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाई प्रोबेबिलिटी होती है इनके आने की। तो एक तो इनका ये बेनिफिट है। किसी वस्तु का जो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है वो हमेशा ऑलवेज एक से बड़ा होगा, ठीक है। आपने कैपेसिटेंस का फॉर्मूला पढ़ा है, K A epsilon naught upon D, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, क्योंकि कई, कई बार कहेगा कि अगर दो उनके बीच में अगर हम क्या कहते हैं डायलेक्ट्रिक रख दें, पहले निर्वात था उसका एक होता है और डायलेक्ट्रिक रख देंगे तो उसकी धारिता पे क्या प्रभाव पड़ेगा, धारिता उसकी कैपेसिटेंस इंक्रीज हो जाएगी। या कहेगा कि संधारित्र के प्लेटों के बीच की दूरी कम कर दें, अब डी के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डी होता है प्लेट के बीच की दूरी, अगर प्लेटों के बीच की दूरी हम कम करेंगे तो ऑब्वियसली सी बढ़ेगा, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी बनते हैं और वो ऑलवेज एक से बड़ा होता है। अब देखो यही क्वेश्चन वही है जिसमें पहले हवा थी जिसका के एक होता है, अब डायलेक्ट्रिक रख, रख दिया गया तो फिर इसकी जो बढ़ जाएगी। सिमिलरली ये भी क्वेश्चन वैसे ही है कि अब अबरक रख दिया, अबरक एक डायलेक्ट्रिक है तो रख देने पर धारिता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं और ये ल्यूसेंट से हैं। आज के सभी क्वेश्चन ऐसे ही मैंने ल्यूसेंट से उठा लिए क्योंकि अभी मैं कुछ और कर रहा हूँ अभी, और आपके आपको पता है कि ल्यूसेंट जो इलेवंथ के फर्स्ट का जितना भी ऑब्जेक्टिव हो सकता है उस पर मैं काम कर रहा हूँ और अपने हाथ से लिख के अब उसको बना रहा हूँ।
तो इसलिए मैंने ऐसे ही पाँच छः क्वेश्चन लिखा के, देखो क्वेश्चन किसी के भी हो, आप लोग कहते हो कि ये उनके क्वेश्चन है, उनके क्वेश्चन है, क्वेश्चन किसी के नहीं होते हैं, एक्सप्लेनेशन अपना यूनिक होता है। क्वेश्चन तो आप कहीं से भी लो, बट जो एक्सप्लेनेशन हो वो ऐसा हो जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अप्रोच हो, मतलब उसमें आप टाइम सेव कर पाओ, कैलकुलेशन मिनिमाइज कर पाओ। तो I hope आपने आज के क्वेश्चन से कुछ ना कुछ सीखा है। अगर आपने कुछ सीखा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक होता है जो हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन देता है। बाकी स्ट्रेटेजी का वीडियो अब इन एक महीने में कैसे पढ़ना है, मैंने अभी रिसेंटली बनाया था स्ट्रेटेजी का फिजिक्स का वीडियो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाके वहाँ से वो स्ट्रेटेजी का वीडियो आप देख के एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बनाओ, उसके बाद फिजिक्स पढ़ना शुरू करो। ये नहीं कि कहीं से कोई वीडियो देखने लग जाओ। उस वीडियो को I hope ज़रूर आपने देख लिया होगा, नहीं देखा है तो आप देख लेना, क्योंकि अब इन फर्दर डेज में ये डिपेंड करेगा सिलेक्शन कि अगर आप एक स्ट्रेटेजिक वे में काम करोगे। Thank you.